जय श्री राधे कृष्णा। आपके अपने YouTube channel Acharya pt ajay sharma में बहुत बहुत स्वागत है। अजा एकादशी व्रत भाद्रपद मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को रखा जाता है, जो इस बार 29 अगस्त 2024 को है। इस दिन व्रत रखने से सुख, समृद्धि और मोक्ष की प्राप्ति होती है। हिंदू धर्म में इस व्रत का विशेष महत्व माना जाता है और इसे पूरी श्रद्धा के साथ किया जाता है। आइए जान लें अजा एकादशी व्रत का पारण कब होगा और इसका क्या महत्व है, पारण का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा और इस दिन व्रत की पूजन विधि क्या रहेगी, किस प्रकार कौन सी विधि से व्रत का पारण करें। तो आइए ये सब जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे। बोलिए एकादशी महारानी की जय, विष्णु भगवान की जय। अजा एकादशी का व्रत 29 अगस्त को है। इस दिन एकादशी का व्रत रखा जाएगा। पंचांग के अनुसार एकादशी तिथि का आरंभ 28 अगस्त को दोपहर दो बजकर बावन मिनट पर होगा। यह व्रत उदया तिथि के आधार पर 29 अगस्त को मनाया जाएगा। यह तिथि जन्माष्टमी के 4 दिन बाद आती है और इसे भाद्रपद मास की कृष्ण एकादशी भी कहा जाता है। अजा एकादशी एवं हर एकादशी में व्रत का पारण का विशेष महत्व होता है। बिना पारण के व्रत का पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता है, इसलिए पारण का समय ध्यानपूर्वक जानना बहुत जरूरी है। पंचांग के अनुसार इस वर्ष अजा एकादशी व्रत का पारण 30 अगस्त 2024 को सुबह सात बजकर उनचास मिनट से लेकर के आठ बजकर इकतीस मिनट तक किया जा सकता है। इस समय हरिवासर समाप्त होने का समय रहेगा प्रातः सात बजकर उनचास मिनट। इसके बाद ही पारण किया जाना चाहिए। पद्म पुराण के अनुसार अजा एकादशी व्रत रखने से सभी प्रकार के पापों से मुक्ति मिलती है। इसे करने से अश्वमेध यज्ञ के समान फल प्राप्त होता है और व्यक्ति को जीवन में मोक्ष की प्राप्ति होती है। यह व्रत मानसिक शांति और आध्यात्मिक उन्नति के लिए भी किया जाता है। जो लोग इस व्रत को विधि विधान के साथ संपन्न करते हैं उन्हें जीवन में सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है और लक्ष्मी नारायण की कृपा से सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। आइए अब जानेंगे एकादशी तिथि के दिन व्रत की क्या विधि होती है और किन नियमों का पालन करना होता है। अजा एकादशी का व्रत करने के लिए श्रद्धालुओं को दशमी की रात्रि से ही सात्विक भोजन करना चाहिए और ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। एकादशी के दिन भगवान विष्णु की विधि विधान के साथ पूजा अर्चना करनी चाहिए और भक्ति भाव से व्रत का पालन करना चाहिए। इस दिन हो सके तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय द्वादशाक्षर मंत्र का कम से कम 108 बार जाप अवश्य करना चाहिए। व्रत के अगले दिन द्वादशी को पालन करना बहुत जरूरी होता है ताकि व्रत का पूरा फल प्राप्त हो सके। अजा एकादशी का व्रत हिंदू धर्म में अत्यधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। यह न केवल आध्यात्मिक उन्नति का मार्ग प्रशस्त करता है, बल्कि जीवन में शांति और संतोष भी लाता है। यदि आप इस व्रत को करने का विचार कर रहे हो तो इसके सभी नियमों और पालन के सही समय का पालन अवश्य करें। तो मित्रों, ये रही अजा एकादशी व्रत के पारणा की जानकारी। तो मित्रों, मैं आशा करता हूँ यह जानकारी आपको अवश्य पसंद आई होगी। तो कृपा करके वीडियो को लाइक और अपने सभी सगे संबंधियों के साथ शेयर अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में भगवान विष्णु की जय अवश्य लिख दें। जय श्री राधे।